नमस्कार मैं हूँ सलाम अतली और आप देख रहे हैं DRV News लोगडाउन को लेकर लगातार ताजा अपडेट्स सामने आ रहे है हमने आपको बताया था कि उद्धव सरकार ने ये गोशित किया है उन्होंने बैठक की थी और प्रशासनिक अधिकारियों को यादेश दिया है कि वे लोगडाउन की तयारी करें अब इसी बीज क्या मुंबई में लोगडाउन लगेगा या नहीं लगेगा ये एक बड़ा सस्पेंस बना हुआ है इसी बीज जो मुंबई के कमिशनर है BMC कमिशनर इकबाल सिंग चहल उन्होंने एक बयान जारी किया है उन्होंने कहा है कि अभी फिलहाल लोगडाउन लगाना उचित नहीं है लोगों को कही न कही राहत जरूर मिल रही है इस खबर से कि हो सकता है लोगडाउन अभी नहीं लगेगा उनके कारोबार चल सकते है इकबाल सिंग चहल BKC में मौजूद जम्बो कोरोना का जो जगा बनाई गई है वहाँ पहुचे हुए थे वहाँ उन्होंने वेक्सिनेशन का पहला डोज लिया और उसके बाद उन्होंने बताया कि मुंबई में फिलहाल लोगडाउन नहीं लगाया जा सकता उन्होंने कहा कि कुछ दिशा निर्देश जारी किये गए है और अगले 15 दिनों तक उस सभी चीजों की समिक्षा की जाएगी यदि कोरोना के मामले कम हो रहे है या फिर बैड्स अवेलिबिलिटी की भी उन्होंने बात की कि जब तक उनके पास सभी साधन संसाधन मौजूद है वे लड़ेंगे वे लोगडाउन नहीं लगाएंगे यदि मामला बिगडता है तो 15 दिनों के बाद वे समिक्षा करेंगे और समिक्षा करने के बाद ही कोई निर्णे लिया जाएगा यानि फिलाल 15 दिनों के लिए मुंबई करों को राहत जरूर मिल रही है कि 15 दिनों तक उन्हें लोगडाउन का सामना नहीं करना पड़ेगा अब लोगों को क्या करना है ये लोगों की जिम्मेदारी है कि जो गाइडलाइन जारी किये जा रहे है उसका पालन करे अब भी नाइट कर्फ्यू लगा हुआ है बावजूद इसके लोग सडकों पर खूम रहे है बेवज़ा घरों से बाहर निकल रहे है जिसकी वज़ा से कोरोना के मामले बढ़ रहे है कोरोना को खत्म करने के लिए हर एक व्यक्ति के सहीयोग की आवशक्ता है अकेली सरकार कुछ नहीं कर सकती है ये हर किसी की जिम्मेदारी है ये फैसला करना कि मुंबई में लॉकडाउन लगेगा या नहीं ये फैसला करना आम व्यक्ति की जिम्मेदारी है यदी वे देशा निर्देशों का पालन करते है और कोरोना को काबू में लाया जा सकता है तो लॉकडाउन नहीं भी लग सकता है पिलहाल तैयारिया जहां एक और राज्य सरकार ने आदेश दिया हुआ है प्रशासनी का दिकारियों को प्रशासनी का दिकारिय अपने तैयारियों में जुटे हुए है वहीं एकबाल सिंग चहल ने जो राहत भरी खबर सामने रखी है उससे लोगों को समझना चाहिए कि कोरोना एक बड़ी समस्या है और उसे लड़ना है उसे खतम करना है उसमें और इजाफा नहीं करना है यह खबर आपको कैसे लगी हमें कमेंट कर जरूर बताईएगा साथ ही इस वीडियो को लाइक शेर करना ना भूलिएगा और इसके अलावा हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा